हेलो फ्रेंड्स किरंदा निटर पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है इस कार्डिगन के मैंने सारे वीडियो अपलोड कर दिये हैं किसी वीवर्स का कमेंट आया था कि इसके पॉकेट जो सिलने का वीडियो हमें बताएं पॉकेट बताएं कि इसमें कैसे सिली जाएगी तो फ्रेंड्स मैंने बाकी सारा इसको कम्प्लीट कर लिया यह दिखिए यह दोनों तरफ इसमें पॉकेट्स हैं इसमें यह दिखिए यह मैंने एक pocket जो है वो सिलने के लिए रख ली थी यहां से और back side से जो हमें सिलनी है यह देखी क्योंकि दो चार बार comments आ गए हैं कि pocket को सिलना बता दीजिए प्लीज तो friends मैंने यह रखा हुआ है तो इसको आज हम pocket को सिल के देखेंगे कि कैसे सिला जाएगा इसको यह front pocket लगाया मैंने बाकी सारा complete हो चुका है सिर्फ यह side एक रखी हुई मैंने और एक इदर वाला यहां से रखा हुआ है तो चलिए सिलना start करते हैं देखिए friends यह front side से आपका जो सीधी side रहेगी बाकी सारा बना हुआ आ रहा है यहां सिलने का सिर्फ आपका रहेगा यह border जो आपने extra बनाया है यहां से और इदर वाले side से इदर का देखिए मैंने सिल दिया है तो यहां से हम सिलना start करेंगे यह वाला इसको आप क्या करेंगे एक तरफ से सीधा करके सिल लेंगे अच्छी तरफ से और दूसरी तरफ से जब आप सिलेंगे तो यहां से इसको अच्छी तरफ से set कर लीजिए pocket को और यहां पे देखिए आप बिल्कुर इसको सीधा करके ऐसे तो यहां से सिलना start करेंगे फ्रंट से इसको सिलना आपको यहाँ पे देखिए यहाँ पे चाहें तो यहाँ पे आप सेफटी पिन के साथ इसको अटैच कर लीजिए सिलने के लिए ताकि यह अराम से सिल जाए यहाँ पे आप इसको अच्छी तरह से पहले attach करेंगे क्योंकि यहाँ से आपका हाथ पॉकेट में बार बार जाता है तो अपकी पॉकेट लूज होने का इसमें खत्रा रहता है तो यहाँ से आप इसको अच्छी तरह से attach कर लीज़िए पहले दो तीन टंके लगा लेजिए यह दिखे ऐसे यहां से अटैच हो चुक है अब बस आपको यह वाला इतना सा सिलना है ऐसे करते हुए आप छोटे छोटे इसमें स्टिचिज लेजिए ताकि यह दिखे ना यह दिखे यह बॉर्डर बॉर्डर है सिलने का थोड़ा सा बिलकुल इसको आप ऐसे दिखे व्रण्स यह जो इतना सा बॉर्डर है यह हमारा सिलके कम्प्लीट हो चुक है अब इसी के नीचे आप यहां से करते हुए यह देखे यहां से आप नीचे को सुई निकाल देंगे यहां से जब आप सुई नीचे को निकालेंगे तो यहां पे आप देखेंगे कि आप बैक साइड में पहुंचेंगे यहां पे आपको इसका यह वाले साइड सिलने ही यह देखें वहीं पे आप निकलेंगे तो मैं दूसरी साइड से करते हूं सिलने के लिए देखे फ्रेंड्स आप इसकी बैक साइड में आ गए है ये बस आपका यहां से सिलने को है ये नीचे से तो हमारी पॉकर जो है अटैच है इसके साथ इधर से मैंने सिल दिया है ये ही बस इतना सा आपका सिलने का है तो इसमें क्या करेंगे कि आप इसको पॉकर को बिल्कुल स जैसे आप सिलते हैं वैसे सिलिए बट पॉकेट को सीधा रखिए अच्छी दरसे ऐसे चोटे-चोटे इसमें स्टिच इसको सिलते हुए इसे सीधा हिए हां से-डालिकार उठाए और इसको साथ में आपको जदाए इसमें हुए स्थिलते हैं बहुत एजी तरीका है यह और यह पॉकेट भी बहुत बढ़िया बनके आता है फ्रैंड्स आपको ज़्यादा इसमें सिलाई करनी नहीं पड़ती है यह दिखे ऐसे ऐसे ही छोटे-छोटे स्टिचिज लेते हुए यहां तक आप इसको सिलके कम्प्लीट कर लीजिए मैं कर लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ देखे फ्रेंड्स मैंने यहां पर यह सारा सिलके कम्प्लीट कर ली है और इसको अच्छी तरह से अटैच कर दिया है यह देखे यहां से हम धागा काट देंगे तो मैं आपको सीधी साइड से दिखाती हूँ देखे फ्रेंड्स यह जेव का फ्रेंट साइड है यहां से हमने सिला था यह सिलके कम्प्लीट हो चुक है अब आप आराम से सिल लेंगे इसमें कोई भी दिक्धत नहीं आएगी यहां से देखे फ्रेंड्स कोई भी इसमें सिलाई नहीं है यह सिरफ इसको आपको छोटा थोड़ा थोड़ा बॉर्डर सिलने के बाद आप सुई नीचे को निकाल देंगे और आप पिछे का इसका यह वाला हिस्सा जो है नीचे वाला अटैज कर लेंगे बस इतना काम है आपको अब आप आराम से कर लेंगे और प्लीज सब्सक्राइब लाइक और शेयर थेंक यू